हम सब के मार्ग दर्शक देश के यसोसी प्रधान मंत्री आधनिय से नरेंदर मोदी जी प्रदेश के मान्य राज्यपाल सिमती आनंदी वेन पटेल जी मान्य रक्सा मंत्री सी राजना सिंग जी सभी केंदरिय मंत्री गण देनमार्ग ता युएई के मान्य मंत्री गण प्रदेश सरकार में मेरे बडिश्ट सहयोगी उप मुख्य मंत्री दोय सी केशो प्रशाद मोर्य जी सी बरजेश बाठक जी मंत्री मंदल के मेरे सभी सहयोगी गण सभी यहाँ पर उपस्तित मान्य एमबेजडर्स उचायुक्त गण देश और दुनिया के उद्योग जगत के सभी कॉर्परेट लीडर्स पॉल्सी मेकर्स बिस्निस्ट डेलिकेशन्स और उपस्तित सभी उपस्तित निवेसक बंधों मैं आप सबका असीम संभावना वले इस प्रदेश ने उत्तर प्रदेश की पचीश करूर जनता की और से आधरिये प्रधान मंत्री जी का उत्तर प्रदेश ग्लोबल इंवेस्टर समिट के आज के सायोजन में हिर्दे से स्वागत करता हो अबिनंदन करता हो हम सब जानते हैं उत्तर प्रदेश ने बिगत छे वर्स के अंदर जो कुछ भी उपलब्दी हासिल करने की दिसा में प्रियास प्रारम किया है वादने प्रदान मंत्री जी के रिफार्म पर्फार्म और ट्रांस्फार्म के मूल मंत्र को अंगेकार करते वे उनके नित्रित और मार के दर्सन में ही उसे हासिल किया है आज जब देश अपने आजादी के अम्रित काल के प्रथम वर्स में प्रवेश किया है इन स्थितियों में उत्तर प्रदेश को अपना दूसरा इंवेश्टर समीट और ग्लोबल इंवेश्टर समीट के माध्यम से बैसिक निवेशक समधाय को पॉल्सी मेकर्स, कॉर्परिट लीडर्शिप, बिजनेस टेलिकेशन्स, सिक्साविदों पॉल्टिकल एंड गॉर्वर्मेंट लीडर्शिप को एक कॉमन प्लेटफॉर्म बनाने का ये मंच उन प्लब्धियों को आदनिय प्रदान मंत्री जी के विजन के अन्रूप उत्तर प्रदेश की अर्थ विवस्ता को वन टिलियन डॉलर की कॉनोमी बनाने की दिस्था में प्रियास का एक अभिन हिस्सा है मुझे बताते हैं प्रसंता है कि इस ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में नीदर लेंड, डेन्दमार्क, सिंगापूर, जापान, दक्षिन कोरिया, आस्टेलिया, इटली, संयुक तरब अमीराद, युनाटेट किंग्डम और मौरिसस, हमारे पार्टनर कंट्री के रूप में अपना योगदान दे रहे हैं ताद दुनिया के तमाम अन्य देशों के प्रतिनिधी इस आयोजन में सामिल होकर के इसे सफल बना कर के वास्तों में एक निवेस के महा कुम्ब के रूप में इसे एक निया स्वरूप प्रदान किये हैं आदने प्रदान मंत्री जी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के लिए आपके मार्ग दर्शन के उपरांद उत्तर प्रदेश के हमारे मंत्री मंदल के समूह ने दुनिया के सोला देशों की 21 सहरों में रोड सोखे आयोजन किये थे उन सभी देशों में भारती मिसंद से जुड़ेवे हमारे माने रास्दूतों ने उन्हें भरपूर सयोग देकर के आपके विजन के निरूप उत्तर प्रदेश में ट्रेग, टूरिजम एंड टेक्नलोजी के उस अविहान को आगे वढ़ाने के लिए अपना बहुत महत्वपूर योगदान दिया इसके साथ ही देश के दस बड़े महानगरों में भी इन रोड सोच के आयोजन किये गए और आज जब यहाँ पर आपका मार्ग दर्सन हम सब को प्राप्त होने वाला है तो नकेवल प्रदेश की राजधानी लखनों में दस हजार से धिक यहाँ पर आए वे उद्योग देश के दुनिया के प्रमुक उद्योग पतियों निवेशकों तब बिजनेस देलिक गेसंस की उपस्तिति में बल्कि उत्तर प्रदेश के सभी 75 जन्पदों में भी ये कारिकरम एक साथ संचालित हो रहा है सभी 75 जन्पदों में एक कारिकरम एक साथ हम लोग आगे बढ़ाने का कारे कर रहे हैं इन फूरे कारिकरमों को आगे बढ़ाने के लिए हमें यूएस इंडिया स्टैटिजिक पार्टनर्सिप फोरम यूके इंडिया बिसनेस कॉंसिल यू इन्वेस्मेंट इंडिया चेम्बर आश्टेलियन इंडिया बिसनेस कॉंसिल फैटेशन अप इंडियन चेम्बर अप कॉमर्स अं इंडिस्टी थिक्की CII, Southern India Chamber of Commerce and Industry, JETRO, KOTRA, Abudhapi Chambers of Commerce, Indo-Canada Chamber of Commerce, Kanada India Federation, Indian Industry Association, PhD Chamber of Commerce, तालगू भारती, जैसे पर्मुक, सभी ब्यापारिक, जो बिस्नेस, पार्टनर से, इन सब ने उत्तर प्रदेश सरकार के साथ सहयोगी बनकर कि इन कारिक्रमों को आगे बढ़ाने का कारिक किया है। प्रदेश के अंदर इस पूरे निवेश महाकुम के उसर पर जो पर्मुक, बैस्ट्विक और भारती कंपनियों से, ग्रीन हाइड्रोजन, रिन्यूबल इनर्जी, इलेक्टोनिक्स, डिफेंस, एन इन एरो स्पेस, यहल्थ, फूट पोसेसिंग, डेरी, फार्मा, वेर हाॉसिंग और लजिस्टिक सहीत, सभी 25 सेक्टर में, जिनकी सेक्टोरियल पॉल्सी जुत्तर प्रदेश सरकार ने पहले ही, जारी की है, हमें निवेश के प्रस्ताव पराप्त हुए हैं, प्रदेश के अंदर, निवेशकों की सुविधा के लिए, प्रदेश सरकार ने फोर फिलर्स तै किये हैं, इनमें ऑनलाइन सिंगल विंडो पोर्टल निवेश स्वित्र, 33 विभागों की 406 सेवाएं, यह उपलब्द करवा रहा है, इन्वेशकों की जिग्यासाओं के समाधान, समस्या निवारण, और निवेश प्रियोजनाओं के अनुस्वरण की सुविधा दे रहा है, तो नीटियों में प्रावधानिक, इंसेंटिव को प्राप्त करने के लिए, ऑनलाइन इंसेंटिव, मैनिस्मेंट सिस्टम को भी विक्सित करने के साथ ही, हर एक निवेशक के साथ, एक प्रदेश के अंदर उद्यमी मित्र की तैनाती करने की विवस्ता भी, इसके माध्यम से हम लोगों ने प्रदेश के अंदर प्रारंब की है आपके मार्क दरसन उत्तर प्रदेश ने दिगत 6 वर्स के अंदर इस ओप बिंग बिस्निस में एक अच्छी सफलता प्राप्त करते वे लीड्स रैंकिंग में एचीवर स्रेणी प्राप्त की है प्रदेश ने पिसले पांच वर्स के अंदर अपने निर्यात को भी दुगना करने में सफलता प्राप्त की है प्रदेश में आज आपके नित्रत और मार्क दरसन में हमारे पास अच्छा इंफरस्ट्रक्चर है प्रदेश बहतरीन कानोन बिवस्ता के लिए आज जाना जा रहा है और उत्तर प्रदेश की जो अन्ने तमाम संभावनाएं हैं जिसमें उत्तर प्रदेश भारत की फूड बास्केट के रूप में जाना जाता है खाद्यान, दूद, गन्ना, आलू वाइथनॉल उत्पादन में प्रदेश देश में नंबर वन है वारानसी का सिर्ग कलस्टर, भधोई का कालीन कलस्टर ये प्रमुक टेक्स्टाइल हब्यूत्तर प्रदेश के अंदर हैं और इन सभी अन्ने सेक्टर्स में जहां पर प्रदेश के अंदर संभावनाएं हैं उन सब को बढ़ाने के लिए सेक्टरियल पॉल्सीज इस दिसामें बहत तफूर भूमिका का निर्वहन कर रहे हैं प्रदेश के अंदर मेडिकल डिवाइस पार्क, फिल्म सिटी, टाय सिटी, अपेरल पार्क, हैंडी क्रप्ट पार्क, लॉजस्टिक हट, इंटीग्रेटेट इंडिस्टिरियल ताउंसिप, मेगा फूट पार्क, ट्रांस गंगा सिटी, गार्मेंट पार्क और कई प्लेट फैक्टरी कॉंप्लेक्स के विकास की कारवाई भी प्रदेश के अंदर युद्दस्तर पर चल लई है, और आज मुझे बताते वे प्रसंता है, कि पिसले च्छे वर्स में, आपके नित्रित और मार्क दरसन में, राज्य के ओध्योगिक प्रद्रिस्य में, जो सकारात्मक प्रिवर्तन आया है, आज वहाँ जमीनी धरातल पर भी दिखता हुआ दिखाई दे रहा है, और निवेस महाकुम्ब उसके एक जलक भी प्रस्तुत करता है, इस निवेस महाकुम्ब में अब तक हमारे पास अथारा हजार छैसोत, तैंतालीस कुल M.O.U. हमारे साथ वर्तमा साथ वर्तमान में हुए है, और जिनके माद्यम से परदेश को अब तक 32,92,000 करोड उपे की निवेस के परस्ताव हमें प्राप्त निवेस के हैं, जिनके माद्यम से परदेश के अंदर 92,50,000 से धिक यहाँ पे नौकरी और रोजगार की संभावनाएं जिनके मात्यम से प्रदेश के अंदर होंगी यह सभी जो सेक्टर वार प्रस्तावित निवेस है इनमें रिनेड़ वाज इनर्जी है Electronics Manufacturing, Industrial Park, Education, Manufacturing, Warehousing and Logistics, Real Estate, IT, Enabled Services, Tourism, Textile, Power Generation, Housing, Health Care, Food Processing, Dairy, Food and Civil Supplies, West Energy, Biofuel इन सभी छेत्रों में हुआ है इसके साथ ही सबसे मैं तुक्मोर बात यह कि पिछले छे वर्सों के अंदर जो परिवर्तन हुआ है इनमें जो निवेस के प्रस्ताव आये हैं जो उत्तर प्रदेश के पूर्वी छेत्र और बुंदेल खंड का छेत्र आर्थिक जिस से पिछड़ा माना जाता था इस निवेस प्रस्ताव में अकेले पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए नौ लाग पच्पन हजार करोड उपे के प्रस्ताव प्राप्त हुए हैं और बुंदेल खंड के लिए भी चार लाग अठाइस हजार करोड उपे के प्रस्ताव इस उसर पर हमें प्राप्त हुए हैं मैं एक बार फिर से आपके सुसी नित्रित्व और मार्ग दर्सन में उत्तर प्रदेश आज बिकास की जिन नई बुलंदियों के और अग्रसर हो रहा है बिमारू राज्य के दंस से मुक्त हो करके देश के ग्रोफ इंजन के रुप में स्तापित करने के आपके विजनेरी नित्रित्व में जो एक उत्तर प्रदेश सरकार उत्तर प्रदेश वासियों को आपने दाहित दिया है उसके सामें उत्तर प्रदेश तेजी के साथ आगे वढ़ रहा है मैं इस उसर पर अपने सभी इन्वेस्टमेंट पार्टनर्स को प्रदेश के अंदर एक बहत्तर प्रसासन और सर्वत्तम इस ओप डूइंग बिसनेस की सुवधा प्रदान करने का स्वासन देते वे आप सभी के आगमन के लिए प्रदेश की जंता की ओर से आप सब का हिरदे से आभार रखत करते वे आप सब के प्रद ससक को इस बात के लिए अश्वष्ट करता हूं कि राज्य सरकार आपके भीतों के लिए और अपने पौलसी के अंतरगत आपको हर संब़ों स्योग देने के लिए पूरी तखपरता के साथ कारे करेंगी जैहन